नमस्कार, पायस अयुर्वेदा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ कीर्ति कंसल और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंद्रजीत कौर, जो रोज हमें बताती हैं कि हम किस तरह से स्वस्थ रहें।
नमस्कार।
और आज का जो मुद्दा है, जो आज का हमारा विषय है, वो आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि देखा जाता है कि हमारा शरीर है, उसके आसपास इतने ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं, इतने ज़्यादा जर्म्स होते हैं, जिसकी वजह से हम जल्दी बीमार हो जाते हैं। और कुछ लोग तो इतनी जल्दी बीमार हो जाते हैं कि अगर कुछ भी सामान्य जितना भी कोई भी वातावरण होता है वो फटाफट बीमारियों को कैच कर लेते हैं। तो यानी कि आज हम बात करेंगे इम्यून सिस्टम के बारे में। जी मैम।
हम्म, अ, हम लोग लगातार वैसे तीन चार दिन से इसी टॉपिक पे बात कर रहे हैं, है ना, कि हमने खुद को कितना अ, अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है, हमारी इम्यूनिटी कैसे बढ़ानी है।
जी। हम्म।
तो उसी के चलते हम लोग बात कर रहे थे कि आप सबसे पहले मैं ये बोलती हूँ कि आप जिस वातावरण में रहते हो आप उसको क्लीन करो, उसको पॉजिटिव रखना है, उसको बैक्टीरिया फ्री रखना है, और जिस घर में आप रहते हो आपने उसको बिल्कुल स्वस्थ रखना है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तीसरा, आपने खुद को इम्यून इम्यूनाइज रखना है, आपने खुद को इतना पॉजिटिव रखना है कि बहुत जल्दी जल्दी आपको कोई भी चीज़ आपको इफ़ेक्ट ना कर सके।
हम्म। हम्म।
अब उसी के चलते हमने पहले खुद पे हम बात कर रहे थे कि खुद को इम्यूनाइज रखना है, आपने खुद को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रखना है।
हम्म।
उसके लिए मैंने पायस ऑयल जो बताया था आपको कि that is combination of all the drugs जो आपको आपकी विल पावर इतनी स्ट्रॉन्ग रखती हैं, आपके सारे चक्रा को बैलेंस रखती हैं।
हम्म। हम्म।
जब तक आपका क्राउन चक्रा, आपकी बॉडी बैलेंस्ड रहेगी, तब तक आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, है ना।
हम्म। जी।
दूसरा, हम फिर आए थे कि जिस घर में हम रहते हैं वहाँ पे हमने जो एयर ब्रीद करनी है वो वातावरण आपको कैसे स्वस्थ रखना है, उसके लिए पायस एलिमेंट्स हमने बताया था कि आपने घर में वो डेली उसका फ्यूमिगेशन करनी है उससे, सो that कोई भी बैक्टीरिया वायरस वहाँ पे नहीं हो।
हम्म। हम्म।
तीसरा, मैं आज की डेट में जो हमने देखा है कि हम हम लोग हेल्दी भी हैं, तब भी जो हम जिस जगह पे हम लोग रहते हैं उस जगह में कई बार हमें जो अर्थ है वो इतनी डिस्टर्ब होती है कि वहाँ पे वो अपनी फ्रीक्वेंसी को मैनेज करने के लिए अर्थ हमारी एनर्जी लेने लगती है।
हम्म, हम्म। जी।
तो मैंने जब स्टडी कर रही थी इस उसके लिए अपने प्रोडक्ट के लिए, तो मैंने इन्हीं चीज़ों पे रिसर्च करी कि आज की डेट में आपने देखा पहले इतना नहीं होता था या मे बी इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं थी, बट इतनी केसेस तो नहीं थे, आई एम श्योर कि आज की डेट में हम लोग देखते हैं कि हर साल हॉस्पिटल्स की संख्या बढ़ती जा रही है और ऐसा नहीं है कि वहाँ पे पेशेंट्स नहीं हैं।
हम्म।
पहले पूरे शहर में एक या दो हॉस्पिटल होते थे, पर वो भी मैनेज हो जाते थे।
हम्म।
आज की डेट में देखो इतने हॉस्पिटल्स हैं, फिर भी इतने पेशेंट्स हैं, पेशेंट्स की तादाद बढ़ती जा रही है, है ना?
मैनेज नहीं हो पा रहा है। जी। जी।
तो वो क्यों हो रहा है? कोई तो रीजंस होंगे, है ना?
हम्म।
उसमें एक चीज़ तो आ जाती है, हमारा खान पान कितना है एडल्ट्रेटेड हो जा हो रहा है, लोग इतने सेल्फिश हो रहे हैं कि मतलब आप देखो हर दिन नई news आ जाती है कि दूध आर्टिफिशियल सिंथेसाइज हो रहा है और आपका खोआ, मिठाइयाँ, सारी चीज़ें एडल्ट्रेटेड।
हम्म। हम्म।
मैं क्या मतलब यहाँ पे मैं इतना लेक्चर देने नहीं आई हूँ कि किसी को क्या करना चाहिए, है ना?
जी। जी।
बट मुझे ऐसे लगता है कि आप कोई भी चीज़ देते हो, आप थोड़ी सी महंगी ज़रूर दे दो, बट उसमें आप कुछ भी मिलावट मत करो, एटलीस्ट किसी के साथ खिलवाड़ मत करो।
जी। हम्म।
एथिकल वैल्यूज़ हर इंसान की होती है ना, तो मैं यहाँ पे वो लेक्चर नहीं दूंगी एथिक एथिकल वैल्यूज़ का, वो हर इंसान के।
तो मैम आप हमारे दर्शकों को ये बताइए, आपने कहा कि आपने काफ़ी लंबी रिसर्च करी है कि जो ये प्रतिरोधक क्षमता है वो आजकल जो है हर एक व्यक्ति की कम होती जा रही है, ज़्यादा से ज़्यादा केसेस देखे जाते हैं।
बिल्कुल, हाँ, कम होती जा रही है।
तो आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि इसके रीजंस क्या-क्या हैं?
हाँ हाँ। इसका रीज़न मैं वही जियोपैथिक स्ट्रेस में बताऊंगी कि होता क्या है, है ना?
हम्म।
जियोपैथिक स्ट्रेस क्या है कि हमारी जो अर्थ है, उस सबको पता है कि उसके नीचे से हमने बहुत सारी जो लाइंस निकलती हैं उसको, है ना, कर्क रेखा, मकर रेखा, ये सब लोगों को पता होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कई बार होता है कि जहाँ पे हम लोग होते हैं उसके नीचे से जो अर्थ के नीचे जो उसकी सतह है, मतलब अलग-अलग उसकी तहें हैं अर्थ की, वो डिस्टर्ब हो जाती है।
हम्म। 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 जी।
कहीं पे पानी आ जाता है, कहीं पे कुछ हमने खुदाई करी हुई है, कहीं पे आप देखोगे ज़मीन के नीचे से हम लोगों ने ट्रेन्स निकाली होती हैं, तो ट्रेन जब चलती है तो उसकी वाइब्रेशन तो आएगी ना, और वो कितनी उसमें मात्रा में, मतलब कितनी स्पीड से चलती है, तो वो जो वाइब्रेशंस होती हैं ना, वो अर्थ को डिसबैलेंस कर देती हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
जब वो डिसबैलेंस होती है तो वो खुद को बैलेंस करने के लिए, क्योंकि हर चीज़ की अपनी एक फ्रीक्वेंसी सेट है, वो उसी पे वर्क करती है।
हम्म। जी।
जब वो डिस्टर्ब होती है तो वो नेचुरली, मैंने उस दिन भी बताया था कि मेरे पास कोई चीज़ नहीं है, मैं तो दूसरे से लेने की कोशिश करूंगी।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
तो अर्थ आज की डेट में क्या है, वो हमारी इम्यूनिटी जो है उसको ड्रेन कर रही है।
हम्म।
तो वो ड्रेन हो रहे हैं हम लोग, तो हमारी इम्यूनिटी, हम लोग जो कुछ खा
जी। तो यानी कि एक तो सीधा सा उदाहरण हो गया कि जो अर्थ है उसकी वजह से भी जो है प्रतिरोधक क्षमता है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होती हुई दिख रही है।
हम्म, बिल्कुल।
और दूसरा इसका क्या बड़ा कारण हो सकता है?
दूसरा इसका कारण है हमने पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ाया हुआ है, ठीक है, तो उस
जी बिल्कुल, पॉल्यूशन तो आज के दिन में बहुत बड़ा जो है प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है।
प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तीसरा हमने रेडिएशंस जो इतनी ज़्यादा है ना बढ़ाई हुई हैं कि घर में हर हर जगह हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं, तो वो सारी हमें अफेक्ट कर रही हैं बहुत बुरी तरह से, और वो वही चीज़ें हैं जो हमारी अपनी इम्यूनिटी को आ, कम कर रही हैं और हम लोग बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं।
जी। हम्म।
कैंसर बढ़ रहा है, डायबिटीज़ बढ़ रही है, आप देखोगे इनफर्टिलिटी के कॉजेज़ बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और कंसीव कर लेते हैं बट उसके बाद अबॉर्शंस के बहुत ज़्यादा केसेस हैं।
जी। हम्म। जी।
तो ये सारे इतनी क्रॉनिक रीजंस आ, आ रहे हैं अ, देखने में कि उनको हम लोग कैसे बैलेंस कर सकते हैं।
हम्म।
It's matter of you know real concern कि हर इंसान को इस पे सर
जी बिल्कुल, और आजकल वैसे भी रिपोर्ट आ रही है कि जो भारत है वो चौदहवें या पंद्रहवें नंबर पर है पॉल्यूशन के मामले में। दिल्ली सबसे ज़्यादा जो है पॉल्यूशन से घिरा रहता है, लेकिन इसके बाद अब जो कानपुर है वो सबसे पहले नंबर पर आ गया है पॉल्यूशन के मामले में।
हाँ। फरीदाबाद सेकंड पे आया, मैंने भी कल सुना था।
हाँ जी, जी।
हाँ, तो इतना ज़्यादा पॉल्यूशन
तो यानी कि एक बड़ा कारण है कि पॉल्यूशन की वजह से भी जो है आपकी प्रतिरोधक क्षमता जो है वो कम हो जाती है। तो ये कहीं ना कहीं हमारा कर्तव्य बनता है कि हम पॉल्यूशन को कम फैलाएं,
बिल्कुल कम हो जाती है। पॉल्यूशन को कम फैलाएँ, जहाँ पे हम लोग ये चीज़ें नहीं यू- मतलब जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे हम लोग बैग्स रहें, कैरी बैग्स, इन सबको मतलब हम लोग अपना काम, हाँ अपना काम ख़त्म करने के लिए हमने ये सिंथेटिक चीज़ें ले ली, ग्लास, कप, प्लेट्स, ये सारी चीज़ें हमने सिंथेटिक ले ली है ना कि यूज़ किया और थ्रो कर दिया।
अवॉइड कर सकते हैं। हम्म। हम्म, हम्म। जी।
हम लोग ये नहीं सोचते, पहले हम लोग धो देते किसी भी चीज़ को, है ना, तो धोते थे तो एटलीस्ट पानी में वो सारी चीज़ें जाती हैं, वो आगे जाके मछलियाँ उसको खाने को खा लेती हैं पानी में, है ना, कोई भी अ, जो बाकी जीव जंतु उसको खा लेते हैं।
हम्म। हम्म।
अब हम उसको फेंक देते हैं। जब हम किसी चीज़ को फेंकते हैं, एक तो फर्मेंटेशन होती है, एक उसकी है ना, तो उसमें से स्मेल निकलती है, वो एनवायरनमेंट को पोल्यूट करती है।
हम्म। हम्म।
But it's a series of consequences है।
मतलब ये एक लॉन्ग प्रोसेस है कि अगर इसके ऊपर अगर हम चर्चा करने लगे तो शायद ये पूरा कार्यक्रम जो है वो भी कम पड़ जाएगा।
It is a very long process. हाँ। उम, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
अगर हम लोग उस पे बोलने लगेंगे और उस पे डिस्कस करने लगेंगे तो अ, बहुत लंबा चलेगा और
जी। तो आपने एक अर्थ बताया कि प्रतिरोधक क्षमता जो है कहीं ना कहीं अर्थ आजकल की वजह से जितने भी नेगेटिव वाइब्स आ रही हैं उसकी वजह से भी अर्थ जो है वो भी पॉल्यूट हो रही है।
हाँ।
दूसरा पॉल्यूशन सबसे बड़ा कारण बताया, क्या इसके अलावा भी और कोई बड़ा कारण है जिसकी वजह से प्रतिरोधक क्षमता आजकल कम हो रही है?
हाँ, ये सारी चीज़ें हैं, हमने एयर को इतना पॉल्यूट कर दिया है।
जी।
एयर हम लोग ब्रीद करते हैं बट उसमें पॉल्यूशन है इतना ज़्यादा।
हम्म।
मीन्स मैंने देखा है कि लोग लोगों में इतनी इम्पेशंस हो रही है कि वो हॉर्न पे हॉर्न देते रहते हैं।
हम्म।
मतलब ये नहीं है कि आप थोड़ी-सी शांति रखिए।
जी।
कई जगह पे हम लोग हाँ
और इंडिया में तो ये सबसे ज़्यादा देखा जाता है कि धैर्य नहीं है, नहीं है।
अ, हाँ, मतलब आप 2 मिनट धैर्य नहीं है और इसका रीज़न भी है। मतलब मैं ये यहाँ पे ये बोलूँगी, हम लोग लोगों को बोलते हैं बाहर के, वहाँ देखते हैं तो वहाँ पे कोई भी हॉर्न नहीं देता, वो आपको पता है and they stay for you कि आप पहले निकल जाइए फिर आप यहाँ पे तो मतलब <laughs> मैं but still I love my India इतना सब कुछ होने के बावजूद, बट ये सारी चीज़ें ना, इसमें ये नहीं है कि वो उस इंसान हॉर्न दे रहा है तो पोल्यूशन हो रहा है, उसमें उसके लिए भी घातक है ये सारी चीज़ें।
हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल।
आप इतनी आवाज़ देते हो, आप इतना इम्पेशेंट होते हो, आप सोचो आप अपना ब्लड प्रेशर हाई कर रहे हो और अपनी नसें हैं जो, जब हम लोग गुस्सा करते हैं किसी के ऊपर, हमारी जो नसें हैं वो इतनी स्ट्रेच होती हैं कि उस उसकी इलास्टिसिटी पे फ़र्क पड़ता है।
जी। हम्म।
इसमें दूसरे का कोई दोष नहीं है, उसमें कुछ दूसरे का कुछ नहीं जाता।
हम्म।
आप एनवायरनमेंट एक तो पोल्यूट करते हो, दूसरा आप अपनी खुद को खुद को नुकसान पहुंचाते हो, क्योंकि मैंने ये देखा।
जी, दूसरा हम खुद को भी नुकसान पहुंचाते जा रहे हैं। जी। जी, तो इसी के साथ एक ज़रूरी सूचना ये भी कि जितने भी दर्शक हमारा ये कार्यक्रम देख रहे हैं, आप फ़ोन लाइन के ज़रिए हमारे इस कार्यक्रम के साथ जुड़िए। जो नंबर है वो टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं और आप अपनी समस्याएं हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने रख सकते हैं। और आज जो मुद्दा जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि दो चार होना पड़ रहा है, चाहे वो छोटे बच्चे हो, चाहे वो बड़े व्यक्ति हो, बुजुर्ग हो, सभी की जो है आजकल इम्यून सिस्टम जो है वो बिगड़ता जा रहा है, इम्बैलेंस हो रहा है।
हम्म। बिल्कुल, और यहाँ पे मैं एक एक चीज़ ज़रूर बताऊंगी कि हम लोग क्या समझ कि किसी के घर में जब हम लोग एंटर करते हैं तो वहाँ की जो एक हम लोग सोचते हैं ऑरा बोल रो या वहाँ की खुशबू ही जो होती है ना, किसी के घर की खुशबू होती है, वो ही हमें बहुत हद तक बता देती है कि इस घर में आ, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो क्या नहीं हो सकती, और वहाँ पे डैम्पनेस की स्मेल है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, जी।
तो मैं ये एक ज़रूर हर इंसान को ये बोलूँ कि घर में आ, कुछ भी आप जैसे कैम्फर ही जला दीजिए, गूगल जला लीजिए, कैम्फर ही जला लीजिए, तो घर में एक अच्छी पॉजिटिव सी खुशबू ज़रूर आनी चाहिए हर एक के घर में।
हम्म। हम्म। तो यानी कि आज के कार्यक्रम का हमारा सबसे पहला उपाय आपने बताया कि घर में कैम्फर अगर जलाएं तो जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा है या फिर जितना भी नमी है वो गायब हो जाएगी, जी।
हाँ। हाँ, गायब हो जाएगी। तो ये ह- हर इंसान को ज़रूर करना चाहिए।
हम्म।
और उसके अलावा भी मतलब अच्छा, ये हम लोग अर्थ पे बात कर रहे थे, तो वहाँ पे हम लोग ये कहते हैं कि हम लोग अर्थ को नीचे जाके हम उसको नहीं रिपेयर कर सकते हैं।
हम्म।
हम क्या कर सकते हैं कि हम अर्थ के ऊपर एक लेयर बिछा सकते हैं, हम उस पर इंसुलेशन का काम कर सकते हैं, सो दैट वो इंसुलेट हमने उसको कर दिया और वो हमारी एनर्जी नहीं खींचे, है ना।
हम्म। हम्म।
तो ये हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि इतने लेवल पे हम जाके अगर करना चाहेंगे तो एक बहुत बड़ी मुहिम मैं कहूँगी शुरू हो जाएगी।
हम्म। जी बिल्कुल। और इसी के साथ हमारे कार्यक्रम के पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, शिमला से सीसी राम हमारे साथ जुड़ गए हैं।
और
अपनी समस्या रखिए। तो लगता है हमारा संपर्क उनके साथ टूट गया है और हम बात कर रहे थे कि किस तरह से हम अपनी धरती को पवित्र रखें, किस तरह से जो जहां पर हम रहते हैं वहां की ज़मीन को हम साफ रखें, तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है।
साफ रखें सबसे ज़्यादा।
आप अपनी इम्यून सिस्टम को जो है वो कहीं ना कहीं बैलेंस कर सकते हैं।
बिल्कुल, एटलीस्ट हम लोग बचा सकते हैं खुद को कि इतनी सारी जो आपकी एनर्जी ड्रेन हो रही है और आप बीमार हो रहे हो, तो वो आप खुद को बैलेंस रख सको और आप मतलब आपकी ड्रेन नहीं हो एनर्जी मेनली, वो आपकी एज it is intact रहे, है ना।
जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी।
तो उसमें ये ये सारी चीज़ें मैंने आपको अवेयर करने के लिए, ये देखिए यहाँ पे वो जियोपैथिक लाइंस है, उन्होंने देखा है स्ट्रेस जहाँ से वो लाइन निकलेगी जो डिस्टर्ब होके निकल रही है, वो लाइन आपके पूरे घर को आप देखोगे कि वो इफेक्ट कर देती है, पूरे घर को इफेक्ट आता है उस पर जो घर में लोग रहते हैं।
जी। हम्म। हम्म, डिस्टर्ब कर रही है, इफेक्ट कर रही है। हम्म।
यहाँ पे मैं ना एग्जांपल दूँगी, कई बार हमने देखा है पीछे अ, मैंने पेपर में भी देखा था कि एक ही घर के जितने इनमेट्स थे they are all mentally challenged, वो उन सारे मेंटली अपसेट थे।
हम्म, हम्म।
तो कोई ना कोई रीज़न तो रहा होगा, है ना?
जी।
ऐसा तो नहीं हो सकता कि एक इंसान को प्रॉब्लम है तो घर के सारे मेंबर्स को है। वो है, आप अगर आपने देखा होगा तो उन सब में ये पंचकुला का है और पुलिस उनको सबको हॉस्पिटल लेके गई, वो घर बहुत दिन से बंद था एंड जो सारे लोग उसमें से उन्होंने जितने भी मेंबर्स को निकाला they were all mentally upset. तो this can be the reason. अब इसमें ये एक सोचने का विषय है, बहुत लोग मतलब हम लोग इतनी माइन्यूट नहीं जाते, बट ये सारे रीजंस वर्क करते हैं यहाँ पे कि घर में अगर हम लोग सफाई नहीं रखते, आप देखोगे क्लटर रहता है लोगों के घर में कि पुराने से पुराने पेपर उन्होंने रखे होंगे।
जी। हम्म, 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 हम्म।
अब कोई चीज़ आप इतनी पुरानी रखोगे, है ना, तो वो कहाँ पे उसमें बैक्टीरिया वायरस उन पे घर बनता रहता है ना, जहाँ आपने कभी उसको छेड़ा भी नहीं, आपने उसकी डस्टिंग भी नहीं करी, मिट्टी जमती रहती है, तो ये सारी चीज़ें आपको अफेक्ट करना शुरू कर देंगी।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
आ, आई, मैं यहाँ पे एक नाम नहीं लेना चाहती, मैंने भी रिसेंटली अपने एक पेशेंट को विजिट किया था, आ, उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी, मतलब मल्टीपल, मतलब मैं ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी जो उनको नहीं थी, नहीं थी।
हम्म। हम्म। नहीं थी। हम्म, हम्म।
तो मैंने मैंने he was unable to come to me and I said okay you don't worry, मैं आपको आके वहीं पे देखती हूँ।
जी।
तो मैं उनके घर पे गई।
हम्म।
So and the first thing, मैं मेरा जो डायलॉग था जब मैं वहाँ पे पहुँची तो मैंने यही बोला, um, um, मेरे साथ मेरा ड्राइवर था, मैंने कहा I was expecting the same situation of the house, मतलब जिस
मतलब आपने घर के बाहर से ही ये अंदाजा लगा लिया।
हाँ, मतलब मैंने ये लगा लिया है कि, कि मैं ऐसी ही उम्मीद कर रही थी कि that person जो इतना परेशान है वो वैसा ही घर उसका होगा, क्योंकि जब हम किसी चीज़ को, हम घर को अगर आप अपना उस व्यवस्थित नहीं रख सकते तो हम अपनी बॉडी को भी नहीं रख सकते।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। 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 जी बिल्कुल।
तो घर में एक व्यवस्था होनी बहुत ज़रूरी है। तो एबीसी हमें हेल्दी रहने की यही है कि एक तो घर में एक पॉजिटिव सी खुशबू आनी चाहिए,
हम्म। यानी कि सबसे बड़ा आज का उदाहरण यही है कि अगर हम अपने घर को स्व अ, घर को साफ रखेंगे, व्यवस्थित तरीके से रखेंगे, धूल नहीं जमने देंगे और रोज सफाई करेंगे, तो कहीं ना कहीं जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकती है।
व्यवस्था, हाँ व्यवस्थित, बिल्कुल,
इसी के साथ कई बार ये भी देखा जाता है कि कई घरों में लोग जो है वो नमक के साथ पोछा लगाते हैं, तो इसके पीछे अ, क्या?
हाँ वो बहुत ज़रूरी है। हाँ नमक जो है ना that is hygroscopic, और वो आपकी सारी जितनी भी नेगेटिविटी हम, क्योंकि वो है ना वो उस, उसकी जो प्रकृति है वो है एक तो ब, ब, नमी को एब्जॉर्ब कर लेता है वो खुद में, और दूसरा वो जहाँ पे भी हम लोग लगाते हैं वो वहाँ पे कोई भी बैक्टीरिया या वायरस नहीं रहने देता।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो नमक का इतना ज़्यादा बेनिफिट है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो यहाँ पे हम लोग ये बोलते हैं कि अगर ठीक है ओके, अगर आप नहीं कुछ भी कर सकते तो एटलीस्ट सेंधा नमक और फिटकरी दोनों मिला के आप सिर्फ उसी का पोछा लगाते रहिए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
फिटकरी आप देखेंगे पहले जो शेव वगैरह होती थी तो उस टाइम इतनी क्रीम्स नहीं होती थी कि आफ्टर शेव क्रीम आप यूज़ करो, या कहीं चोट भी लग जाती थी तो न- हम लोग फिटकरी से ही उसकी ड्रेसिंग कर देते थे, उसको साफ कर देते करते थे, है ना, तो उसी से उसका ब्लीडिंग जो है रुक जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म।
तो फिटकरी का इतना ज़्यादा महत्व है, एंटी बैक एंटी बैक्टीरिया और एंटीबायोटिक है इन नेचर। तो इन दोनों का ही अगर आप घर में डेली पोछा लगाते रहते हैं, डेली ना भी सही, हफ्ते या दस दिन में दो बार या तीन बार भी लगा लेते हैं तो भी मतलब something is better than nothing. यहाँ पे मैं
तो यानी कि आज के कार्यक्रम का दूसरा सबसे बड़ा उपाय है, पहले हमने बताया था कि कैम्फर घर पे जलाएं, और दूसरा सबसे बड़ा आज का उपाय ये है कि नमक और फिटकरी के साथ पोछा लगाएं।
कैम्फर जलाते रहें, पोचा ज़रूर लगाते रहें। आप देखेंगे उसी से आपके घर में कितनी सारी चीज़ें पॉजिटिव होनी शुरू हो गई हैं।
हम्म।
अब छोटी-छोटी चीज़ों पे लोग लड़ते रहते हैं घर में, आपका हार्मनी नहीं है, वो सारी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये हाइग्रोस्कोपिक है, ये हर चीज़ को अपने में समावेश कर लेते हैं ये सारी चीज़ें।
हम्म। यानी कि नेगेटिव वाइब्स जो है वो भी दूर होती हैं। जी। हम्म। हम्म, हम्म।
आप पोछा आपने लगाना है, वो पानी तो आपने थ्रो करना ही करना है ना, तो घर से आपने वो सारी नेगेटिविटी निकाल के बाहर फेंक दी है, तो उस चीज़ का बहुत इफेक्ट यहाँ पे देखा है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
तभी मैंने आपको जब बता रही थी कि मैंने तीन का के तीन का मैंने पूरा पैक बनाया था, जिसमें पायस ऑयल, पायस एलिमेंट्स, और तीसरा उसमें मैंने बनाया था कि आप इंसुलेट कर दो, जिस जगह पे आप रहते हो एटलीस्ट उसको इंसुलेट कर दो, ताकि ये कोई बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, हम लोग इजीली अफोर्ड कर सकते हैं इसको।
हम्म। हम्म। अ, मैम यहाँ पर एक प्रश्न मैं आपसे अ, फिर से पूछना चाहूँगी, जिस तरह से आपने बताया कि नमक और फिटकरी का पोछा लगाएं तो अ, जितनी भी नेगेटिविटी है वो दूर हो जाएगी, आपकी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो भी बढ़ जाएगी।
हाँ,
क्या आपने इसकी जगह, क्योंकि कई बार नमक फिटकरी नहीं मिल पाता, वैसे तो इजीली मिल जाता है, लेकिन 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 क्या इसके अलावा आपने कोई इसके लिए कुछ चीज़ बनाई है?
इजीली मिल जाता है वैसे तो दोनों चीज़ें, हाँ मिल जाती हैं। हाँ, मैंने वही मैं बता रही थी कि मैंने तीसरा प्रोडक्ट बनाया था कि आप जिस घर में रहते हो आप उसको इंसुलेट करो।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म,
आपने देखा होगा कि कई बार होता है हम लोग इतना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं किसी काम के लिए भी, किसी चीज़ के लिए भी, बट फिर भी वो नहीं बन पाते। या कई बार कोई हम लोग इतने बड़े-बड़े मॉल्स बन जाते हैं तो देखा होगा आपने वो शॉप्स नहीं बिकती।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे यही होता है कि ये जो जियोपैथिक लाइंस हमने दिखाई हैं अभी, ये पिक्चर्स मैं इसीलिए लेके आती हूँ ताकि थोड़ा सा ईजी हो जाता है समझना, है ना।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
तो वो जियोपैथिक लाइंस अगर वहाँ से निकल गई हैं तो उस उसको जब तक आप उसको पॉजिटिव नहीं कर लोगे, जब जब तक आप उनको क्लीन नहीं कर लोगे, तो वहाँ पे काम होना मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
तो इंसुलेशन के लिए हमने एक ये मैंने जो प्रोडक्ट बनाया था ई सी सी, यहाँ पे हमने देखा है अगर वहाँ पे आप स्ट्रेस में रह रहे हैं।
हम्म।
हाँ हाँ,
तो इसी के साथ हमारे कॉलर जुड़ गए हैं सतबीर जींद से। तो सतबीर, अपनी समस्या रखिए।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
डॉक्टर साहब, एक पोता है मेरा छह साल का, छठे साल में लग रहा है।
हाँ जी।
और वो एलकेजी में पढ़ा है और उसके पैरों में शाम को भड़क हो जाती है।
क्या हो जाती है?
पाँव में चीस लगने लग जाती है, दुखने लग जाते हैं, कहता है मम्मी पैर दबाओ पैर दबाओ।
अच्छा, छः साल का है अभी।
हाँ, छह छह साल में लगा हुआ है।
आप उसको ना बादाम खिलाया करो जी, खिलाते हैं आप उसको बादाम?
नहीं बादाम तो नहीं बादाम खिलाए भी के वैसे?
हाँ जी, उसको आप डेली दस बादाम खिलाइए बच्चे को।
अच्छा और?
और, और उस गर्म पानी में उसके पैर रखा कीजिए आप, उसके पैरों में है ना वीकनेस है।
अच्छा।
तो गर्म पानी में पैर रख के उसके बाद आप सिर्फ चाहे सरसों के तेल की मसाज कर दें उसको।
ठीक है जी।
छः साल का है तो अभी उसको हम लोग कोई मेडिसिन नहीं देंगे। आप ये बादाम और ये ये अभी एक नुस्खा भी मैं यहाँ पे दिखाऊंगी, आप उसको नोट करके वो आप उसको बना के दे, दिए दो आप डेली एक चम्मच।
कहाँ कहाँ पर?
अभी ये मैं टीवी पे डिस्प्ले करूंगी सर।
हाँ हाँ हाँ।
तो आप उसको नोट कर लेना ज़रूर।
अच्छा जी।
वो आप उसको ग्यारह साल तक ज़रूर खिलाते रहिए।
जी सतबीर जी, आप हमारे साथ बने रहिएगा और नोट करिएगा कि आगे मैम एक हमें विधि बताने वाले हैं जो कि आपके पोते के लिए बेहद ही लाभदायक सिद्ध हो सकती है।
हर बच्चे के लिए वो बहुत हेल्पफुल है, उसके ब्रेन से लेके उसकी बॉडी तक, मतलब हर चीज़ को हेल्दी रखने के लिए वो बहुत कामयाब है।
जी। जी।
मतलब उसको खा खा के इतने बच्चे बड़े हो गए, अब इतनी अच्छी अच्छी जॉब्स पे लगे हुए हैं, सो वो बहुत अच्छा लगता है मुझे।
जी। जी।
<laughs> तो वो मैं अभी डिस्प्ले मैंने अ, करवाती हूँ अभी मैं।
तो अभी हम पायस एलिमेंट के उस जो भी आपने नया बनाया है हम उसके बारे में बात कर रहे थे, इंसुलेट करने के बारे में बात कर रहे थे कि क्या है वो प्रोडक्ट।
हाँ। हाँ। वो ये अ, ये जो मैंने, हाँ, ये जो मैंने बनाया है इसको मैंने पायस एलिमेंट्स एच एम का नाम दिया है कि आपके घर को ये पॉजिटिव रखने का काम करेगा।
तो पायस element H N, H M के नाम से ये प्रोडक्ट है जिसको आप इस्तेमाल करके अपने घर की जो जितने भी व्यक्ति हैं उनकी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं।
H H M, H home. हाँ, वो आप एक मतलब आप अर्थ आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी मेनली उसमें ये है।
जी। जी।
तो इसमें मैंने जो कंपोनेंट्स लिए, दो तो यही लिए हैं मैंने, अम, सेंधा नमक लिया है मैंने, फिटकरी ली हुई है इसमें, इसमें कैम्फर लिया हुआ है मैंने, और इसमें एक अ, आता है हमारा समुद्री शोष।
हम्म। और फिटकरी। जी। हम्म।
समुद्री शोष आप, अ, वो समंदर जैसे सारा दिन वो चलता रहता है समंदर, है ना, उसमें वाइब्रेशन सी रहती हु रहती हैं, तो उसके ऊपर एक झाग सी बन जाती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
वो झाग इतनी रिच होती है न्यूट्रिएंट्स में, वो हम लोग बहुत सारी मेडिसिन्स में भी हमारे पड़ती है, और वो मैंने इसमें डाली हुई है, सो that वो इतनी अ, उसमें अ, हमारे मिनरल्स इतने ज़्यादा होते हैं, वो आपकी घर को एक इतनी पॉजिटिविटी देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसमें एक मैंने ऑरेंज की पील यूज़ करी है, वो एक अ, क्योंकि हम लोग घर में जो नेगेटिविटी को अ, या स्मेल किसी चीज़ की है उसको ख़त्म करने के लिए हम लोग नींबू वगैरह का यूज़ करते हैं।
हम्म। हम्म। तो और भी इंग्रेडिएंट्स के बारे में हम बात करेंगे, इससे पहले हम अपने कॉलर की अ, समस्या सुन लेते हैं।
तो
प्रकाश है कैथल से। कैथल अपनी सम, अ, प्रकाश अपनी समस्या रखिए। प्रकाश, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हाँ जी मैम।
अपनी समस्या रखिए।
जी मैं पूछना चाहता हूँ मैम मेरे शरीर नहीं बन पा रहा है मैम इसका क्या इलाज है? हाँ जी हाँ जी।
एज कितनी है आपकी?
मैम एज एटीन है।
18 है।
हाँ जी।
अच्छा। हम्म, अ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आपको?
मैम प्रॉब्लम तो कोई नहीं है।
अच्छा, वैसे आप मतलब बॉडी गेन करना चाहते हैं,
हाँ जी हाँ जी।
मतलब हेल्दी मोटा होना चाहते हैं जितने आप अभी हैं उसे?
हाँ जी।
ओके। देखो उस उसमें ये है, मुझे ऐसे लगता है कि आपका लीवर प्रॉपरली काम नहीं कर रहा, ठीक है?
यस मैम मैम खा, खाता पीता बहुत हूँ लेकिन लगता नहीं है।
हाँ, क्योंकि उस उससे हम हम लोग जो खाना खाते हैं उसका बॉडी में मेटाबॉलिज्म और एब्जॉर्प्शन बहुत ज़रूरी है, है ना?
हाँ जी।
अ, तो उसके लिए आप लिवर टॉनिक लो, आप कोई भी
जी।
लिवर टॉनिक आप ज़रूर लो साथ में।
और इसके अलावा मैम कुछ?
अश्वगंधा खाओ आप,
अश्वगंधा।
अश्वगंधा और विधारा,
जी मैम।
ठीक है, ये दोनों का मिक्सचर आप बना के रख लो। और ये बच्चों के लिए मैं बता रही हूँ, वो आप भी खा सकते हो। बादाम वगैरह का मिक्सचर है, बादाम है ना, अश्वगंधा, हाँ दूध के साथ अश्वगंधा और विधारा दोनों को मिला लीजिए, प्लस चीनी आप ऐड कर सकते हैं उसको अ, बना, अ, क्योंकि फीका सा होता है ना अश्वगंधा, तो उस, उसको आप डेली एक चम्मच सुबह शाम खाइए।
अश्वगंधा पीस के दूध के साथ साथ।
पर साथ में लिवर टॉनिक ज़रूरी है, क्योंकि लिवर आपका प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा, वो एब्जॉर्प्शन नहीं हो रही जो आप खाना खाते हो,
जी जी।
ठीक है। तो लिवर टॉनिक साथ में लो और रेगुलर एक दो साल तक लगातार ले लो, उससे आपकी बॉडी बन जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश हमारे साथ जुड़ने के लिए। और जितने भी तमाम दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं, आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। नंबर टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप इन नंबरों के द्वारा हमारे साथ जुड़ सकते हैं और अपनी समस्या हमारे सामने रख सकते हैं, हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने रख सकते हैं, आपको प्रॉपर समाधान मिलेगा। तो इसी के साथ हम बात कर रहे थे कि बच्चों के लिए जो सामग्री आप बताने वाले थे आज, तो क्या हम उसकी शुरुआत अभी कर सकते हैं?
हाँ बिल्कुल कर सकते हैं हम लोग।
जी,
अ, वो मैंने अ, आपको फॉरवर्ड करी थी ना, मैं क्या वो दी है देखो, उनको अ, लगा देंगे वो ज़रा स्क्रीन पे, या मैं बता देती हूँ ऐसे ही, मैं मैं ऐसे बता देती हूँ, बाद में दे देंगे।
आप अभी फिलहाल इसे बता दीजिए। जी।
तो उसमें हमने लिए थे जैसे एलमंड्स हैं, वो अगर आप 500 ग्राम्स एलमंड्स ले लें, और वॉलनट्स, अखरोट जिसको बोलते हैं, वो 100 ग्राम आपने लेने हैं, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
और 500 ग्राम मिश्री लेनी है आपने, और 250 ग्राम एक हमारे आते हैं, उसको हम पंपकिन सीड, ग्रीन से कलर के होते हैं, पंपकिन सीड्स हैं, वो लेने हैं आपने। और टू,
और इससे पहले हम एक कॉलर अपने साथ ले लेते हैं, देहरादून से बैजनाथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अपनी समस्या रखिए बैजनाथ।
ठीक है,
हाँ जी मैडम मेरी वाइफ के घुटनों में स्वेलिंग है।
ओके,
उनको आर्थराइटिस बताया डॉक्टर ने मैंने दिल्ली में भी दिखाया था और उंगलियों में भी स्वेलिंग है उनके लिए क्या?
हाँ हाँ जी सर, एक तो उनको बोलो कि टकोर किया करेंगे वो,
टकोर अच्छा गर्म पानी की?
ये से, हाँ गर्म पानी में ये हम लोग बता रहे हैं सेंधा नमक और फिटकरी दोनों की।
ठीक है।
फिटकरी जो है आपकी उनकी जो स्वेलिंग है उसको एब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है।
अच्छा जी।
बट उनको अंदर से लुब्रिकेशन की ज़रूरत है, ठीक है।
अच्छा।
तो उसके लिए आपने उनको हाँ फ्लैक्स सीड आपने उनको दे, देने हैं कैप्सूल, क्योंकि उनका जो कार्टिलेज है फ्लैक्स सीड, ठीक है।
उसके लिए क्या है? फ्लैक्सीड हाँ जी।
और एक हमारा आता है कॉड लिवर ऑयल, ये सी सेवन सीज के आते हैं वो कैप्सूल।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया बैजनाथ हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जितने भी ये समाधान हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट ने बताए हैं वो आपके लिए बेहद लाभकारी सिद्ध हो सकते हैं। और कल का जो अंक होगा हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण सिद्ध होगा, क्योंकि आज हम बच्चों के लिए बात करने वाले थे लेकिन समय की कमी होने की वजह से वो आज हम बात नहीं कर पा रहे।
हाँ।
कल हम प्रॉपर पिक्चर्स के साथ बात करेंगे और प्रॉपर सामग्री जो है वो आपके बच्चों के लिए आपको बताएंगे।
हाँ कल।
लेकिन फिलहाल नमस्कार।